Hello everyone, welcome to my channel Tanuja_biostudies। और हम बात कर रहे हैं हमारे NEET 2024, अ, सीरीज़ कोर्स की, जिसमें अब मैं बात करने वाली हूँ किसके बारे में, किंगडम, है ना। हम क्या बात कर रहे हैं, Kingdom Fungi के बारे में आज, ठीक है। हम बात कर रहे हैं, हम क्लास 11 का सेकंड चैप्टर शुरू कर चुके हैं। क्लास 11 का फर्स्ट चैप्टर का मैं ऑलरेडी टेस्ट कंडक्ट कर चुकी हूँ, जहाँ पे बहुत सारे बच्चों ने टेस्ट दिए और अलग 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 उन्होंने अपना, अ, देखा कि कहाँ पे वो स्टैंड करते हैं, ठीक है ना। अभी बात कर रहे हैं सेकंड चैप्टर में फंगाई के बारे में, तो चलिए क्विकली स्टार्ट करते हैं without wasting time. Okay, so fungi constitute a unique kingdom of heterotrophic organism. याद रखना फंगाई किस कैटेगरी में आता है, हेट्रोट्रॉपिक, यानी कि दूसरों पे डिपेंड करते हैं अपने खाने के लिए और उससे ही अपना खाना लेते हैं, ठीक है। This show a great diversity in morphology and habitat. Just a minute, excuse me. Okay, बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी होती है इनकी मॉर्फोलॉजी में एज वेल एज इनके हैबिटेट में। You must have seen fungi on moist bread. आपने ब्रेड पे अपने घर में जो डे टू डे आप देखते हैं कि कितनी चीज़ें होती हैं जिन पर मॉइस्ट आ जाता है और उसकी वजह से वो ख़राब हो जाते हैं, वहाँ मोस्टली फंगस का ही इन्फेक्शन होता है। And rotten fruits. Okay, the common mushroom you eat and toadstool are also fungi. ठीक है, जो मशरूम खाते हैं वो भी फंगाई है, बट वो ईटेबल फंगाई है, याद रखना वो ईटेबल फंगाई है। Okay, now white spot seen on mustard leaves are also due to parasitic fungi, यानी कि लिविंग नॉन लिविंग दोनों पे फंगस का इन्फेक्शन होता है, प्लांट और एनिमल दोनों पे होता है। ऐसे ही ईटेबल चीज़ें भी होती है, तो बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी है फंगस को लेकर। Okay, there are certain unicellular fungi like yeast. याद रखना फंगाई जो होता है ना, ये क्या होता है, मल्टी सेलुलर है, right. But there is only and only one exception which is this yeast. तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, right. They are use to make bread and beer. आप देखते होंगे जहाँ भी बेकिंग का काम होता है वहाँ पे ईस्ट को यूज़ किया जाता है, right. Other fungi cause disease in plant and animal, जैसे कि क्या, white rust is cause by Puccinia. Question can come, right. मैं अगर यहाँ पे आपको बताना चाहूँ ना तो क्या क्या क्वेश्चन, पहला हेट्रोट्रॉफिक है, ठीक है, दूसरा ये this is unicellular fungi, second question, then wheat rust causing Puccinia is an important example, ठीक है ना। Some are the source of antibiotic like penicillium. तो penicillium this is the, uh, fungi which is, uh, produce penicillin, ठीक है। सो फंगाई आर कॉस्मोपॉलिटन, मतलब क्या, हर जगह मिलता है, and occurs in air, water, soil और ऑन एनिमल एंड प्लांट, सब जगह। Okay, they prefer to grow in a warm and humid places, है ना, हल्का सा मॉइस्चर होना चाहिए और थोड़ा सा वार्म प्लेस जैसे उसे मिलेगा फंगस वहाँ पे ग्रो होने लग जाएगी। Have you ever wondered why we keep fruit, uh, food in refrigerator? Yes, it is to prevent food from going bad due to bacterial or fungal infection.
Fungi जो है it grow at twenty degree, twenty eight degree Celsius, जबकि फ्रिज में अगर हम रखते हैं तो वहाँ पर रेफ्रिजरेटर में टेम्परेचर बहुत कम होता है, तो वहाँ पे फंगस ग्रो नहीं हो पाती है because of this. Okay, with the exception of yeast which are unicellular, fungi are filamentous. Filamentous मतलब क्या? It is multicellular. याद रखना फिलामेंटस का मतलब है मल्टी सेलुलर, ठीक है। Their bodies consist of long slender thread like structure called hyphae. किसकी बनी रहती है? हाइफे की। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, किसकी बनी होती है? हाइफे की। The network of hyphae is known as mycelium. ये भी आपको ध्यान रखना है। इन्हीं हाइफे के ग्रुप को हम क्या बोलते हैं? Mycelium. Some hyphae are continuous tube filled with multi nucleated cytoplasm. कुछ हाइफे कंटिन्यूस होते हैं। These are called coenocytic hyphae, hyphae, ठीक है। कैसे कि जैसे मान लो ये एक हाइफे है, थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर है लाइक this, है ना, तो ये कंटिन्यूस है और इसके अंदर there is a n number of nucleus, तो बहुत सारे न्यूक्लियाई इसके अंदर प्रेजेंट है। Then this is creating a multi nuclear structure जिसको हम बोलते हैं सीनोसिटिक, है ना। So that's why this is a coenocytic hyphae, याद रखिए। ओके, नाउ नेक्स्ट आगे बात करते हैं, अदर्स हैव सेप्टा और क्रॉस वॉल। अब सेप्टा और क्रॉस वॉल कैसे होता है, that also I let, let you know. मान लो ये एक और वापस फंगाई हमने बनाया, है ना, हाइफे बनाया फंगाई का। नाउ यहाँ पे जगह जगह क्या होते हैं, ये फर्दर डिवाइडेड होते हैं लाइक दिस, ठीक है। There is septa present and फिर अब क्या होगा, एक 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 न्यूक्लियस सब में प्रेजेंट होगा, तो यहाँ पे मल्टी न्यूक्लियाई वाली सिचुएशन क्रिएट नहीं होगी, ठीक है ना। सो दे हैव सेप्टा और cross wall in their hyphae, their cell wall of fungi compose, हाँ ठीक है, क्लियर है। तो दोनों तरीके हो गए, ये सीनोसिटिक और ये तो सिंपल हाइफे जिसमें क्रॉस वॉल है, तो सिंगल सिंगल न्यूक्लियाई प्रेजेंट होगा। Okay, the cell wall of fungi are compose of chitin and polysaccharide. ध्यान रखना, क्वेश्चन बन सकता है, किसका बना होता है, काइटिन एंड पॉलीसेकेराइड। ये क्वेश्चन बन सकता है सीनोसिटिक हाइफे के ऊपर, ठीक है। नाउ आगे चलते हैं, most fungus are heterotrophic, absorb soluble organic matter from dead surface and hence are called saprophytes, ठीक है। अगर हम पैरा, अ, फंगाई की बात करें तो as I told you fungi कैसे होते हैं, they are heterotrophs, right, heterotrophs. Now heterotrophs दो कैटेगरी में डिवाइड होते हैं, वन इज कॉल्ड दी सेप्रोफाइट्स, ठीक है, एंड अनदर क्या बोलते हैं, दैट इज कॉल्ड पैरासाइट, ठीक है। सेप्रोफाइट्स और पैरासाइट में डिफरेंस क्या है, ये ऐसे जो डेड पे सर्वाइव करते हैं, ये ऐसे जो लाइव किसी एनिमल पे या मतलब किसी भी ऑर्गेनिज्म पे सर्वाइव करते हैं, ठीक है ना। तो सब जो डेड सबस्ट्रेट पे उनको saprophytes and those that depend on living plant और animal they are called parasites. तो दोनों कैटेगरी यहाँ पे प्रेजेंट होती है, सेप्रोफाइट्स एंड पैरासाइट्स।
They can also live as symbionts. Now you must be knowing symbionts. अगर मैं सिंपल सा बात करूँ तो इट इज़ अ पार्टनरशिप, है ना, पार्टनरशिप मतलब क्या, दोनों एक दूसरे को बेनिफिट देंगे, म्यूचुअल एसोसिएशन के साथ एक दूसरे के साथ रहेंगे। तो अगर ये अलगा एल्गी के साथ अगर एसोसिएशन बनाता है तो उसको हम बोलते हैं लाइकेन, जहाँ पे फंगाई और एल्गी दोनों मिलकर एसोसिएशन बनाते हैं। And with roots of high plant, अगर प्लांट के साथ एसोसिएशन बनाता है then this is called mycorrhiza, याद रखना है, then this is called mycorrhiza, ठीक है। तो ये अगेन टू क्वेश्चन, एल्गी के साथ लाइकेन, प्लांट के रूट के साथ माइकोराइजा, ठीक है, क्लियर है। चलिए आगे। तो यहाँ पर, यहाँ पर ही मैंने आपको काफ़ी सारे क्वेश्चन बना दी, बता दिए हैं। प्लीज़ इसी आ, को आप सेव करके रखिए, या फिर ऐसा करती हूँ मैं, पूरे चैप्टर जब ख़त्म हो जाएगा तो मैं इस पूरे चैप्टर को एज इट इज़ सेंड कर दूँगी, तो आप इसके थ्रू देख, देख सकते हो कि कहाँ कहाँ मैंने क्वेश्चन मार्क लगाया हुआ है, वहाँ वहाँ आप उसे देख सकते हैं और उसके थ्रू आपको समझ में आएगा क्या क्या क्वेश्चन बन सकते हैं। ओके, अब बात कर रहे हैं रिप्रोडक्शन की, कॉमन, एक कॉमन पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहे हैं। Reproduction in fungi can takes place by vegetative means, vegetative कैसा होगा, मतलब ये पहला है वेजिटेटिव, उसके थ्रू क्या होगा, like fragmentation, fission and budding, तीन तरीके हैं जिसके थ्रू वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन होता है। फिर दूसरा आ जाता है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, वो कैसे होता है, स्पोर्स, ठीक है, विच आर कॉल्ड कॉनिडिया और स्पोरेंजियोस्पोर्स और जूस्पोर्स, है ना। तीन तरह के स्पोर्स से, इधर कॉनिडिया और स्पोरेंजियोस्पोर्स और जूस्पोर्स। तो ये हो गया हमारा एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, जहाँ पे मेनली किसके थ्रू होता है, स्पोर्स के थ्रू होता है। थर्ड आ गया हमारा sexual reproduction which is by oospore, ascospores और बेसिडियोस्पोर्स, है ना। अब इतना बस ध्यान रखिए, ये क्या है, गैमीट्स है, oospores, ascospores, basidiospores. The various spores are produced in distinct structure called fruiting body. अब ये स्पोर्स जिसके अंदर बनते हैं, सपोज ये इसके अंदर बहुत सारे स्पोर्स, तो ये जो है पूरी structure this is called fruiting body, ठीक है। Now the sexual cycle involves the following. अब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या होता है वो देखते हैं। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन तीन स्टेज में कवर होता है। पहला होता है प्लाज्मोगैमी। जब मेल और फीमेल गैमेट पास में आएंगे तो सबसे पहले उनका प्रोटोप्लाज्म फ्यूज होता है। तो is fusion of protoplasm between two motile और नॉन मोटाइल गैमीट। सपोज ये दो गैमीट है, ये इनका न्यूक्लियस है सेंटर में, ओके, ये आए तो क्या हुआ, सबसे पहले इनका प्रोटोप्लाज्म फ्यूज हुआ, तो यानी कि अभी पहला स्टेप हुआ प्लाज्मोगैमी, ठीक है। अब सेकंड चलते हैं ना, fusion of two nuclei called karyogamy. अब इसके अंदर ही इसका फ्यूजन हो जा रहा है, okay, which is called karyogamy.
कैरियो का मतलब न्यूक्लियस, ठीक है। उसके बाद थर्ड आ जाते हैं meiosis in zygote resulting in haploid spores. अब ये क्या है, ये एक्चुअली क्या है, दिस इज जाइगोट। अब इसमें क्या होगा, इसमें होगा मियोसिस, और मियोसिस करके ये क्या बनाएंगे, फोर स्पोर्स बनाएंगे विच आर हैप्लॉइड स्पोर्स, ठीक है। और ये स्पोर्स सर्कुलेट होके ये पूरा डिस्ट्रीब्यूट होके इंडिविजुअल फंगाई बना देंगे। तो थर्ड स्टेप आपका यहाँ पे आ जाता है विच इज़ मियोसिस, ठीक है। So this is how sexual reproduction takes place in three steps. Okay, चलिए अभी मैं एक बार रीड करती हूँ फिर मैं आपको बताती हूँ इसमें एक स्पेशलिटी। तो आगे बात करते हैं, when a fungus reproduce sexually two haploid hyphae of compatible mating type come together and fuse, है ना। ये दो हाइफे हैं, ये दो हाइफे ही हैं जो, ये दो हाइफे ही हैं जो फ्यूज़ हो रहे हैं। Okay, in some fungi the fusion of two haploid cell immediately result in diploid cell. जैसे ही ये फ्यूज़ होते हैं, ये सेल फ्यूज़ होती है, हैंड टू हैंड ये आ जाता है, ठीक है ना। But however in other fungi, अब स्पेशली ध्यान रखना किसमें, एस्कोमाइसिटीज और बेसिडियोमाइसिटीज। क्या, एस्कोमाइसिटीज एंड बेसिडियोमाइसिटीज क्वेश्चन बनता है। And intervening and intervening dikaryotic stage, जहाँ पे क्या है, two nuclei per cell occurs, such condition is called dikaryon and the phase is called dikaryophase of fungi. एक डाइकैरियोटिक स्टेज आती है, ठीक है, जिसको कंडीशन को हम बोलते हैं डाइकैरियन, और उसके थ्रू ये जो फेज है इसको बोलते हैं डाइकैरियोफेज। तो क्या आती है कि जब इसमें प्लाज्मोगैमी होता है उसके बाद ये दो न्यूक्लिया कुछ टाइम के लिए सेपरेट ही रहते हैं, मतलब कि एक सेल के अंदर अभी right now you will be able to see two nuclei, ये हैंड टू हैंड फ्यूज़ नहीं हो रहे हैं न्यूक्लिया, थोड़ा सा टाइम लेके फ्यूज़ हो रहे हैं। तो इस वाली स्टेज को हम बोलते हैं this is called dikaryon stage या डाइकैरियोटिक फेज, ठीक है, डाइकैरियोटिक फेज। तो समझ में आया, डाइकैरियन, डाई यानी टू, कैरियन यानी न्यूक्लियस की इस टाइम यहाँ पे दो न्यूक्लियर प्रेजेंट है। Later the parental nuclei fuse, फिर बाद में वो अगेन अगेन वो फ्यूज़ हो जाएंगे और उसके बाद अल्टीमेटली जाइगोट तो बनेगा ही बनेगा, and then become haploid. The fungi form fruiting body in which the fungi form fruiting body in which reduction division occurs leading to formation of haploid spore, ठीक है ना। अब ये जो हैप्लॉइड स्पोर्स जो ये बन रहा है ये बनेगा कैसे, एक फ्रूटिंग बॉडी बनती है जिसके अंदर ये बहुत सारे हैप्लॉइड स्पोर बन जाएंगे लाइक दिस, ठीक है, okay, like this they will be getting form over here. तो this is how it take place, मतलब कि मियोसिस होता जा रहा है, एन नंबर ऑफ ये हैप्लॉइड स्पोर बन गए and this is called the fruiting body.
ठीक है, आई होप यहाँ तक क्लियर हुआ होगा। चलिए, the morphology of mycelium, mode of spore formation and the fruiting bodies. ठीक है, क्या क्या बेस है? पहला है माइसीलियम मॉर्फोलॉजी कैसा है, मोड ऑफ स्पोर फॉर्मेशन कैसा है, and fruiting bodies form the basis for division of kingdom into various classes, है ना। तो इसके बेसिस क्या क्या है वो है, पहला है माइसीलियम कैसा दिख रहा है, सेप्टेट है या नहीं है, जो भी है, है ना। उसके बाद इसमें स्पोर फॉर्मेशन किस तरह से हो रहा है और फ्रूटिंग बॉडी। ओके, चलिए तो फर्स्ट ले लेते हैं फाइकोमाइसिटीज। ना member of phycomycetes are found in aquatic habitat. ध्यान रखना फाइकोमाइसिटीज टोटली एक्वेटिक है, है ना। एंड और कहाँ है, डिकेइंग वुड। आप देखते हैं कि ऐसे लंबे लंबे वुड पड़े रहते हैं, उसके ऊपर जो पूरा ग्रोथ होता है वो माइसीलियम, ये इसका फाइकोमाइसिटीज का ही होता है। तो wood in moist damp place और as obligate parasite on plant, हमेशा ये पैरासाइटिक फॉर्म में ही प्लांट के ऊपर भी रहते हैं और डेड डिके मैटर के ऊपर, यानी कि सेप्रोफाइट फॉर्म में भी मिलते हैं, पैरासाइट फॉर्म में भी मिलते हैं। The mycelium is aseptate and coenocytic. Aseptate, aseptate का मतलब क्या, जो भी मैंने बताया या मैं आपको यहाँ पे बता ही देती हूँ। This is, this is aseptate, है ना, मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, this is aseptate and this is septate. Aseptate यानी कि there is no septa present, okay, so they are aseptate and coenocytic. तो जब सेप्टेट नहीं होंगे तो मल्टीपल न्यूक्लियर कंडीशन हो जाएगी, उसको हम सीनोसिटिक बोलेंगे। Now asexual reproduction takes place by zoospore. कैसे हो रहा है एसेक्सुअल Reproduction? जूस्पोर्स के थ्रू हो रहा है, याद रखना, और बाय एप्लेनोस्पोर्स। एप्लेनो कैसे होते हैं? नॉन मोटाइल होते हैं। जूस्पोर्स कैसे होते हैं? मोटाइल। ये क्या है? Asexual reproduction. Now these spores are endogenously, याद रखना, एंडोजीनसली प्रोड्यूस इन स्पोरेंजियम। किसके अंदर प्रोड्यूस हो रहे हैं? एक स्पोरेंजियम के अंदर, एक बैग लाइक स्ट्रक्चर आप समझ लो, उसके अंदर बन रहे हैं। A zygospores is form by the fusion of two gamete, है ना। अब इसको भी मैं थोड़ा सा आपको यहाँ पे बता देती हूँ, ये याद रखना। देखिए जब दो गैमीट फ्यूज़ होते हैं, when two gamete get fuse, जब फ्यूज़न होता है ना, उस प्रोसेस को, उसके थ्रू जो बन रहा है, मतलब ये जो बन रहा है, इसको हम क्या बोलते हैं? We use to call zygospore, ठीक है, जाइगोट जाइगोस्पोर, जाइगोट जाइगोस्पोर। तो याद रखना there is difference in between zoospores and zygospores, ठीक है। जूस्पोर्स तो जाइगोस्पोर्स, जूस्पोर्स क्या है? एक एसेक्सुअल स्पोर लाइक स्ट्रक्चर है, है ना, ठीक है, जो मोटाइल है। और zygospores is form due to the fusion, due to the fusion of male and female gamete, ठीक है, male and फीमेल गैमेट, ठीक है, ध्यान रखिएगा। Okay, so, uh, these gametes are similar in morphology. Okay, isogamous, dissimilar in morphology, anisogamous और oogamous। ये सेक्सुअल Reproduction की बात हो रही है। देखिए एसेक्सुअल तो हो रहा है जूस्पोर्स और एप्लेनोस्पोर्स के थ्रू। सेक्सुअल Reproduction में या तो वो हो सकते हैं आइसोगैमस, दोनों स्पोर्स सेम हो, मेल फीमेल सेम हो, एनआइसोगैमस अलग हो, ऊगैमस यानी कि मेल छोटा है और मोटाइल है और फीमेल बड़ा है, नॉन मोटाइल है, ठीक है। So some common example like Mucor, Rhizopus जिसको bread mould, and Albugo, this is the parasitic fungi on mustard. तो याद रहेगा। ओके, अब अगर मैं यहाँ पे थोड़ा सा आपको बताना चाहूँ तो एक तो ये कि कहाँ पे मिलता है decaying matter and all that, ठीक है। आई डोंट थिंक सो इसमें ये वाला थोड़ा सा आपको ध्यान रखना, एंडोजिनसली प्रोड्यूसिंग स्पोरेंजियम, जो आपके जूस्पोर पोर बनते हैं वो कहाँ बनते हैं, ठीक है। एंड उसके बाद आपको ध्यान रखने हैं एग्जाम्पल्स, है ना, इस पर मैच द कॉलम कैसे भी बन सकता है। ओके, नेक्स्ट ले लेते हैं एस्कोमाइसिटीज। एस इसको this is also called as sac fungi, क्या बोलते हैं, this is also called as sac fungi, ठीक है। The ascomycetes are mostly multicellular, याद रखना mostly multicellular, example like Penicillium. But एक इसमें यूनिसेलुलर एग्जाम्पल है विच इज़ दी ईस्ट। तो ईस्ट किसके अंदर आ रहा है, एस्कोमाइसिटीज में आ रहा है। इस ईस्ट को हम सेक्रोमाइसिस भी कहते हैं, सेक्रोमाइसिस भी कहते हैं। They are saprophytic decomposers, decomposers है यानी कि जो डेड डिके मैटर है उनको डिकम्पोज करने में काम आते हैं। पैरासिटिक भी है। कॉप्रोफिलस है यानी कि they are growing on dung as well, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और इस पर क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है। तो याद रखना कॉप्रोफिलस किसके अंदर आ रहा है, एस्कोमाइसिटीज के अंदर आ रहा है। डिकम्पोजर किसके अंदर आ रहा है, अगेन एस्कोमाइसिटीज के अंदर आ रहा है, ठीक है। Now mycelium is branched and septate. अब याद रखना इसमें माइसीलियम कैसी थी, फाइकोमाइसिटीज में माइसीलियम कैसी थी, एसेप्टेट थी, नॉट ब्रांच भी नहीं थी और एसेप्टेट थी। यहाँ पे ब्रांच्ड है, मतलब कि लाइक दिस, है ना। अभी मैं इसको और ब्रांच मैं आपको एक्चुअली बना के दिखा रही हूँ अगेन। सी, ये अगर मैंने आपको, दिस इज ब्रांच्ड, पूरी है ना ब्रांचिंग हो रही है। उसके बाद इसमें सेप्टा प्रेजेंट है, तो यानी कि क्रॉस वॉल यहाँ पे प्रेजेंट है, ठीक है, लाइक दिस। ओके, Did you get it? और फिर सब में उसके न्यूक्लियाई प्रेजेंट हो गए like this. Okay, so they are branch and septate. उसके बाद एसेक्सुअल स्पोर्स आर कोनिडिया। अब वहाँ पे एसेक्सुअल स्पोर्स क्या था? जू स्पोर था, है ना। यहाँ पे क्या है? It is conidia which is produce exogenously on special mycelium called conidiophore. याद रखिए वहाँ पे प्रोड्यूस हो रहा था एंडोजीनसली। मैं दोबारा बता देती हूँ, इट वाज प्रोड्यूस एंडोजीनसली, मैंने इसको मार्क भी करवा रही थी, बट यहाँ पे प्रोड्यूस होता है एक्सोजीनसली, यानी कि बाहर के तरफ, on a special mycelium which is called conidiophores. ठीक है, नाउ कोनिडिया, तो ये आपका क्वेश्चन बन जाएगा, है ना, एक्सोजीनसली और एंडोजीनसली पे। Now conidia on germination produce mycelium. ठीक है, sexual spores are called ascospores which are produce endogenously in a sac like asci. देखिए यहाँ पर है एक्सोजीनसली, है ना, और यहाँ पे जब सेक्सुअल Reproduction वाली बात आ रही है तो यहाँ पे बन रहा है एस्कोस्पोर। ओके, और वो क्या बन रहा है, एक सैक लाइक एस्काई के अंदर प्रोड्यूस होता है, कैसे, एंडोजीनसली, यानी अंदर प्रोड्यूस हो रहा है। Okay, these asci are arrange in different type of fruiting bodies called ascocarp, है ना। एक एस्कोकार्प है जिसके अंदर एस्काई है, जिसके अंदर बहुत सारे एस्कोस्पोर्स भरे हुए हैं। ठीक है, समझ में आया। सो एक एस्कोकार्प है, एक फ्रूटिंग बॉडी है जिसके अंदर एस्काई है और उसके अंदर there are so, there are so many ascospores like this, है ना। क्लियर हुआ? ठीक है, चलिए। So some example are Aspergillus, Claviceps, Neurospora. देखिए एग्जाम्पल, एक एक एग्जाम्पल ध्यान रखना, एक भी स्किप नहीं करना है। न्यूरोस्पोरा जो है it is used in biochemical and genetic work, ध्यान रखना, क्वेश्चन आ जाता है ये वाला। ठीक है, many members like morel and truffle are edible and consider delicacies. Direct question, direct question come on this one. ठीक है, मोरल एंड ट्रफल क्या है, edible, as a edible fungi use किया जा रहा है। ओके, चलिए थर्ड कैटेगरी पे वो है हमारा बेसिडियोमाइसिटीज। आगे बात करते हैं। This is commonly known form of basidiomycetes are mushroom. अब बेसिडियोमाइसिटीज को पढ़ना है तो मशरूम को ध्यान में रखिए, पूरा बेसिडियोमाइसिटीज आपको इजीली समझ में आ जाएगा। कैसी फंगाई होती है, ब्रैकेट फंगाई या पफ बॉल भी होती है। आपने देखा होगा मशरूम का ना कुछ ऐसा, और फिर ऐसे एक छतरी टाइप का ना, एक अम्ब्रेला टाइप का प्रेजेंट होगा। ओके, और कुछ इस तरह का एक स्ट्रक्चर होगा लाइक दिस, है ना।
ओके, ठीक है। So they grow in soil, on logs, tree stump and in living plant bodies as parasite like rust and smut. Okay, अब याद रखना फंगाई हर तरह की ईटेबल नहीं होती है। ये कुछ फंगाई है जो ईटेबल होती है, कुछ नहीं होती। आप अपने घर में भी देखते होंगे जगह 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 फंगाई ग्रो हो जाते हैं, ठीक है। So the mycelium is branch and septate. Again इसकी भी माइसीलियम कैसी होती है, ब्रांच एंड सेप्टेट, यानी कि दिस वन, ठीक है, कुछ इस तरह की ही होगी। ओके, अब एसेक्सुअल स्पोर्स की अगर एसेक्सुअल Reproduction देखें तो क्या है, जनरली नहीं मिलता है। याद रखना इसमें asexual reproduction is not found. Okay, but vegetative reproduction by fragmentation is common. ये एक्चुअली वेजिटेटिव Reproduction तो सब में ही मिलेगा, है ना। Sex organ are absent, but अब देखिए अगर सेक्स में भी बात करते हैं तो इसमें सेक्स ऑर्गन एब्सेंट है, है ना, मेल फीमेल ऐसा कुछ नहीं। But plasmogamy is brought about by fusion of two vegetative और somatic cell of different strain और जीनोटाइप। अब यहाँ पे प्लाज्मोगैमी कर रहे हैं, दो अलग अलग क्या ले लिया इन्होंने, somatic cell. You must be knowing somatic cell यानी कि सेक्स सेल के अलावा जो सेल होती है उसको हम बोलते हैं सोमैटिक सेल। तो अब यहाँ पे इन दोनों के फ्यूज़न से ये एक तरह से मिमिक्ड सॉर्ट ऑफ हो गया कि ये सेक्सुअल Reproduction को, अ, एक्सप्लेन कर रहे हैं इस तरह से। ओके, तो the result structure is dikaryotic which is ultimately giving rise to basidium, है ना। अब ये फ्यूज़ हुए और इसको हमने बोला डाइकैरियोटिक, और अल्टीमेटली इसने जो बनाया this is called basidium. Now karyogamy and meiosis takes place in the basidium producing four basidiospores, है ना। बहुत सारे बेसिडियोस्पोर्स यहाँ पे बनने शुरू हो जाएंगे क्योंकि अब इसके अंदर क्या हो रहा है, मियोसिस हो रहा है। The basidiospore are exogenously produce on the basidium. Basidium अब याद रखना एक्सोजीनसली, तो ये इस तरह से तो नहीं होना चाहिए, ये इस तरह से ऐसे एक्सोजीनसली इसके ऊपर प्रोड्यूस डिस्प्ले हो गए like this. Okay, now basidia are arrange in fruiting body, और बेसिडियम अरेंज हो गया एक फ्रूटिंग बॉडी के अंदर, ठीक है, जिसको हमने क्या बोल दिया, बेसिडियोकार्प, है ना। यहाँ पे हमने क्या बोला था, ascocarp. Here it is known as basidiocarp. तो basidium, then basidium are arrange in fruiting body called basidiocarp. Okay, some common member Agaricus mushroom and Ustilago smut Puccinia rust fungus, ठीक है, तीनों ध्यान रखने हैं, Agaricus, Ustilago and Puccinia. Question ये ध्यान रखना है, बेसिडियोकार्प पे कैसे प्रेजेंट होता है, एक्सोजीनसली प्रेजेंट होता है, ये भी ध्यान में रखना है आपको, ठीक है। बेसिडियम में बनते हैं बेसिडियोस्पोर्स, ये तीन चार चीज़ें थोड़ी सी ध्यान में रखनी है। लास्ट वाला लेते हैं फंगस का क्लासिफिकेशन इज ड्यूटेरोमाइसिटिस। इसको हम फंगाई इम्परफेक्टाई भी बोलते हैं।
ठीक है, क्यों बोलते हैं? क्योंकि because only the asexual और vegetative phase of these fungi are known, है ना। इसमें वेजिटेटिव Reproduction और एसेक्सुअल Reproduction नोन है, सेक्सुअल Reproduction यहाँ पे नॉट नोन, है ना, पता ही नहीं है, इसलिए ये परफेक्ट फंगाई नहीं है, इम्परफेक्ट है। When the sexual form of these fungi were discovered, they were moved into class they rightly belong to, है ना। मतलब एक्चुअली क्या हो रहा है, जब हम इसका सेक्सुअल Reproduction फाइंड आउट करने जा रहे हैं तो ये बहुत ज़्यादा सिमिलैरिटी रखती है अपनी अबव क्लास के साथ, तो ये फिर उस क्लास में स्विच हो जाएगी। किस में स्विच हो जाएगी? लाइक बेसिडियोमाइसिटीज, तो ये फिर ड्यूटेरो में नहीं रहेगी। It is also possible that asexual and vegetative stage have been given one name and placed under Deuteromycetes and sexual stage another and placed under another class, है ना। जैसे ही सेक्सुअल Reproduction इसका स्टडी करते हैं तो ये दूसरी क्लास को बिलोंग करने लगती है, ड्यूटेरो को बिलोंग नहीं करती, इसलिए ड्यूटेरो को हम बोलते हैं फंगाई इम्परफेक्टाई, कि इसके अंदर सेक्सुअल Reproduction नहीं मिलता है। Later when the linkage was established, the fungi was correctly identified, move out of the Deuteromycetes. Once perfect sexual stage of member of Deuteromycetes was discovered, they were often moved to Ascomycetes. Generally, Asco और Basidio की सिमिलैरिटी दिखाते हैं तो वो उस कैटेगरी में शिफ्ट हो जाते हैं, ठीक है ना। The Deuteromycetes reproduce only by asexual spores, है ना, सेक्सुअल Reproduction तो है ही नहीं है, तो फिर ये दूसरी क्लास में शिफ्ट हो गया, which is conidia. Asexual spores क्या है यहाँ पे? Conidia. The mycelium is septate and branch. Mycelium कैसी होती है? Septate and branch. तो ध्यान रखना सिर्फ एस्कोमाइसिटीज का ए सेप्टेट होती है, बाकी इन तीनों में कैसी है? Septate and branch. Some member are saprophytes and parasites, while a large number of them are decomposer litter and help in mineral cycling. याद रखना ये हेल्प करता है डिकम्पोजर में, ठीक है। So it is involve in decomposer, right. ये याद रखना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है। Some examples are Alternaria, Colletotrichum and Trichoderma. तीनों एग्जाम्पल ध्यान रखने हैं, क्वेश्चन आता ही आता है, ठीक है। और जब ये सेक्सुअल Reproduction करते हैं तो किस क्लास में मूव हो जाते हैं? एस्को में एंड बेसिडियो में, ठीक है। तो मेरी तरफ से थोड़ी सी कोशिश की है मैंने, मैं आपको सारे क्वेश्चन बता सकूँ। So this is only about fungi. Next हम प्लांटी और उसके अलावा छोटे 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 टॉपिक है उसको एक लेक्चर में पूरा कवर कर लेंगे। आज हम सिर्फ इतना ही पढ़ते हैं, फंगस के बारे में पढ़ा है जो। इसमें अगर कोई डाउट रह गया तो प्लीज़ मुझे मैसेज कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताना। Okay, so till then take care, bye bye, keep doing study, thank you.